धर्म में दो तरीके से प्रणाम दिखाए गए हैं। महिलाओं के लिए प्रणाम अलग बताया गया और पुरुषों के लिए अलग प्रणाम बनाया गया कि वो साष्टांग दंडवत प्रणाम करें। तो देखिए योगी आदित्यनाथ के साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगे बढ़ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब पहुंचे थे तो देखिए दंडवत प्रणाम किया तो उद्घोष लगा था जय श्री राम का। आज भी कुछ ऐसा ही आप होता देख रहे हैं। बड़े खुश है अयोध्या वासी, खुश दीपोत्सव को लेकर, खुश दिवाली को लेकर, खुश राम के राज्याभिषेक को लेकर, तो खुश इस बात को लेकर भी कि इस दीपोत्सव में चलिए सम्मिलित होने हमारे बीच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं। तो रामलला के मंदिर पहुंच चुके हैं। रामलला मंदिर ये अभी जो स्थायी रूप में बनाया गया है, वहां पर रामलला उनके तीनों भ्राता बैठे हुए हैं और इसी के साथ में उनकी पूजा करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख।
और इस वक्त तस्वीरें हम आपको अयोध्या से दिखा रहे हैं, जहां देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, सीएम योगी आदित्यनाथ आपको नजर आ रहे हैं। दर्शन पूजन करने के बाद, यानी रामलला की आरती उतारने के बाद अब उस परिसर में पहुंचे हैं PM modi, जहां पे एक भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है और जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र में फिलहाल PM पहुंचकर जायजा ले रहे हैं कि तैयारियां किस तरीके से है, कितना वक्त लगेगा, किस तरीके से इस, इसका निर्माण हो रहा है। क्योंकि मैं पहले भी इस बात का जिक्र कर चुकी हूं कि 2023 के आखिर तक एक डेडलाइन रखी गई है जब तक इसे पूरा होना है। तो ये फिलहाल जो तस्वीर है वो बेहद खास है। शालिनी,
राम जन्मभूमि परिसर से ये सीधी तस्वीर इस वक्त की आप देख पा रहे हैं। मंदिर का निर्माण कार्य कितनी तेज गति से आगे बढ़ रहा है, क्योंकि यह वायदा किया गया है कि 2024 तक तो ये मंदिर देश को समर्पित हो ही जाएगा। न सिर्फ अयोध्यावासी बल्कि पूरा देश ये चाहता है कि भव्य और दिव्य राम मंदिर बनकर तैयार हो। अयोध्या में ये कहा जाता है कि राजे भी देखे महाराजे भी देखे, कोई राजा न देखा मेरे राम जैसा। तो अयोध्यावासी अभी फिलहाल यही चाह रहे हैं, पूरा देश यही चाह रहा है कि इस मंदिर के साथ न सिर्फ राम मंदिर की स्थापना हो बल्कि एक राम राज्य की भी स्थापना हो। वो राम राज्य जिसे लेकर कहा जाता है कि आदर्श स्थिति वो रहती है जिसमें हर कोई प्रसन्न रहता है, पाप की गुनाहों की जहां कोई जगह नहीं रहती है। और इस राम मंदिर का जिसका निर्माण अभी फिलहाल चल रहा है, उसी को देखने के लिए जो जो कार्य है वो किस प्रगति से आगे बढ़ रहा है, कहां तक राम मंदिर का निर्माण हो चुका है, इसी का जायजा लेने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के साथ यहां पर पहुंचे हुए हैं। और रीमा, इस वक्त तो ये भी पूरा सजा दिखाई दे रहा है, बाकायदा चारों तरफ फूल माला से इसे भी सजाया गया है।
बिल्कुल।
यह अलग अलग नक्शा इस वक्त समझते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की किस जगह पर कौन सी चीज बन रही है और किस तरह से पूरे इस राम मंदिर का निर्माण हो रहा है।
और मुझे लगता है कि जो हमारे दर्शक इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं वो यकीनन इन तस्वीरों को देखकर बेहद खुश हो रहे होंगे, क्योंकि अभी तक इस पूरे कैंपस में सब जगह मूवमेंट अलाउ नहीं है, यानी जो निर्माण कार्य हो रहा है उसमें कहीं कोई बाधा ना हो, बहुत कैमरे अलाउ नहीं किए जाते हैं। लेकिन आज चूंकि खास दिन है, दीपोत्सव का मौका है और PM खुद जाना चाहते हैं और PM वहां जाकर वो देख रहे हैं कि निर्माण कार्य की गति क्या है, क्योंकि देशवासियों को इंतजार है कि अब इससे ज्यादा लंबा इंतजार हम रामलला के लिए नहीं कर सकते। हम चाहते हैं कि जल्दी स्थापना उनकी उस भव्य राम मंदिर में हो जिसके लिए सालों साल, दशकों तक इंतजार किया इस देश ने, जिसकी सनातन में आस्था है, उसने इंतजार किया है कि राम टाट में नहीं अब ठाट से रहेंगे और वाकई वो ठाट उन्हें जल्द ही मिलने वाला है। वैसे भी जो साजो सजावट, आप जो फूलों की रंगीनियां, जो दीपोत्सव की तैयारियां और पूरे अयोध्या नगरी की आप जो देख रहे हैं, आप बहुत खुश हो रहे होंगे घर बैठे कि इस पूरे कैंपस को, इस पूरे इलाके को इतना खूबसूरत बनाया गया है दीपोत्सव के मौके पर।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ये दो वो राजनेता हैं जब किसी चुनावों के वक्त धर्मनगरी तक पहुँचते हो, ऐसा नहीं रहा है। हम सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश हो या फिर उत्तराखंड, उसका चुनाव अभी ही इसी साल खत्म हुआ है और ऐसे में दोबारा अयोध्या पहुंचना या फिर उत्तराखंड पहुंचना ये अगले चुनावों के वक्त होगा, ऐसा दिखाई नहीं देता है। अभी मौजूदा स्थिति की अगर बात की जाए तो देश में धर्म और राजनीति एक दूसरे के पूरक समझ आते हैं और दोनों एक साथ आगे बढ़ रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि ये वो राम मंदिर है जिसके अभी निर्माण कार्य का जायजा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब ले रहे हैं। उसमें सहयोग हर देशवासी का है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने सामर्थ्य स्वरूप यहाँ राम मंदिर का निर्माण हो इसके लिए धनराशि भेंट की है और मन से, कर्म से और अपने अपने इंतजार से तो हर किसी ने सहयोग इस राम मंदिर का किया है। तो इस लिहाज से पूरा देश इसे बनते देखना चाहता है और फिर वहां पर जाकर के दर्शन पूजन का लाभ लेना चाहता है। ये तीन तस्वीरें अभी फिलहाल आप देख पा रहे हैं। एक तरफ तो देखिए आप रामलला के दर्शन कर पा रहे हैं, यही रामलला जब भव्य राम मंदिर में विराजमान होंगे तो फिर उस जगह की तस्वीर भी आपके सामने है जहां अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त विकास कार्यों का जायजा ले रहे हैं। तो जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामलला के दर्शन किए, उनका पूजन किया, आरती की, वो तस्वीर भी आपके सामने। रामलला का घर बैठे आज दीपावली के एक दिन पहले आप दर्शन कर लीजिए, इसलिए रामलला की भी तस्वीर आपके सामने है। और इसके अलावा जो भव्य राम मंदिर बन रहा है जहां पर आगे विराजमान होंगे रामलला, वो तस्वीर भी आपके सामने।
दिसंबर 2023 वो तारीख है जिसका इंतजार आज से नहीं बल्कि दशकों से हो रहा है। आ, पहले तारीख तय नहीं थी, सिर्फ एक लंबा इंतजार था और एक उम्मीद थी कि राम घर लौटेंगे। इस बार वनवास लंबा हो चुका है, 14 साल से ज्यादा लंबा। इस अयोध्या नगरी को लेकर बहुत सारी बातें हैं, लेकिन आज हम सिर्फ भगवान राम की बात करेंगे, वो बातें जिससे कि हमारे दर्शक और वो दर्शक श्रद्धालु जो कि सनातन में आस्था रखते हैं, उनको सिर्फ ये यकीन इस वक्त पुख्ता करना है अपने टीवी स्क्रीन की तस्वीर को देखकर कि PM modi अगर इत्मीनान से, बारीकी से अगर समझ रहे हैं, वो देख रहे हैं, तो यकीनन आने वाले वक्त में काम में और तेजी आएगी। हालांकि मैं पहले भी आपके सामने कह चुकी हूं कि डेडलाइन तय है, कब बनना है, कब सौंपा जाना है, कब आ, फिर से एक भव्य समारोह होगा। जिस तरीके से भूमि पूजन हुआ, भूमि पूजन की वो भव्यता आपको याद है, जहां पे PM modi की मौजूदगी पूजा स्थल पे वही बैठे हुए थे और वहां वो तमाम साधु संत जिन्होंने ना सिर्फ इंतजार किया है बल्कि अलग-अलग तरीके से राजनेताओं से मुलाकात की, तब के तत्कालीन सरकारों से गुजारिश की और जो भी संभव हो पाया, अदालतों का एक लंबा इंतजार चला, उसके बाद जाकर ये इजाजत मिली कि यहाँ पे राम मंदिर का निर्माण हो सकता है। और बीते कुछ सालों से इस उत्सव को इस तरीके से मनाया जा रहा है कि दीपोत्सव मिसाल बनता है। दीपोत्सव के जरिए ये हम अंदाजा लगा पाते हैं कि आने वाले वक्त में, यानी जब राम मंदिर का निर्माण हो जाएगा, तो इस अयोध्या नगरी की भव्यता देखते ही बनेगी।
और उसके पहले पूरी अयोध्या को उस लिहाज से तैयार भी किया जा रहा है। इस दीपोत्सव के बाद से भी पूरे वैश्विक पटल की अगर हम बात करें तो अयोध्या की एक अलग तस्वीर दिखाई दी है। और जब भी विदेशी पर्यटक अयोध्या पहुंचते हैं तो बड़ी उत्सुकता पूछते हैं कि ये जो राम की पैड़ी है इसके ऊपर लाखों दिए आखिर जलाए कैसे जाते हैं, क्योंकि मैं इस पांच मिनट के अंदर वहां पर जो लाखों दिए होते हैं उन्हें जला देना होता है और तभी विश्व कीर्तिमान बन पाता है। तो उत्सुकता का यह विषय विदेशी पर्यटकों के लिए भी रहता है। आगे भी यही अनुमान है कि अयोध्या वैश्विक पटल पर और उभरेगी। राजनीतिक लिहाज से तो बहरहाल हमेशा से ही महत्वपूर्ण रही है, विवादों में अयोध्या रही है, लेकिन अब जब विकास के पथ पर अयोध्या चल पड़ी है तो यहाँ राम मंदिर निर्माण के साथ साथ पूरी अयोध्या को, वो चाहे एयरपोर्ट हो या बाकी सड़कें हो, हर जगह निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। और आज का दिन तो बहरहाल अयोध्या के लिए बड़ा खास है। अयोध्या के लिए कहा जाता है कि राम से अयोध्या कभी अलग हुई ही नहीं। त्रेता युग वाली जो भावना है वो अयोध्या में इस कलयुग तक आज भी विद्यमान है। आपको आपको अयोध्या के अंदर तमाम वो जगहें दिखाई दे जाएंगी जो राम युग से विद्यमान है। कनक भवन, कनक भवन के लिए कहा जाता है कि माता सीता को मुंह दिखाई में वो दिया गया था, तो वो चाहे कनक भवन हो या फिर आ, लक्ष्मण घाट हो, सुग्रीव भवन हो, ये तमाम वो जगहें हैं जहां अगर कोई भी शख्स पहुंच जाए तो वो खुद को सौभाग्यशाली समझेगा। और फिर आज दीपोत्सव के दिन तो यहाँ जो पहुंच गया वो उसका उद्धार हो गया, लगभग यही भाव मन में आता है। और अभी ये अलग-अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वहां प्रभु श्री राम के दर्शन किए, उनका जो बाल स्वरूप है आरती उतारी और अभी किस तरह से मंदिर का निर्माण कार्य चल रहा है उसका वो जायजा ले रहे हैं।
और शालिनी, आप जरा देखिए तस्वीरों में दो ईंट रखी हुई है और कुछ पत्थर हैं, वो स्पेशल पत्थर हैं और उसके बारे में भी बताया जा रहा है कि किसका इस्तेमाल कहाँ पे होना है, किस तरीके से होना है, क्योंकि जब आप अयोध्या के अलग अलग जगहों का जिक्र कर रही हैं तो एक ऐसी भी जगह वहां पे रही है जहां सालों साल पत्थरों ने इंतजार किया है राम का, जिसपे राम लिखा हुआ, जय श्री राम लिखा हुआ। लोग जब आस्था लिए अपने मन में श्रद्धा लिए जब अयोध्या नगरी पहुंचते थे तो एक ईंट रख के जाते थे, एक संगमरमर का पत्थर रख के जाते थे, एक सफेद पत्थर रख के जाते थे कि जब भी आने वाले वक्त में भव्य राम मंदिर का निर्माण हो तो ये सहयोग राशि के तौर पे, ये भेंट के तौर पे या मेरे सहयोग के तौर पे इसका इस्तेमाल जरूर हो। तो वो सब कुछ भी हुआ, लेकिन आज जो हो रहा है वो और भी ज्यादा मन को उस तरीके से उम्मीद से भर रहा है कि बहुत जल्द ही वो घड़ी आएगी, बहुत करीब है वो क्षण जब भव्य राम मंदिर का निर्माण होगा, रामलला वहां विराजेंगे और दीपोत्सव से भी बड़ा कार्यक्रम हम कह सकते हैं कि आप देखिए जिसका इंतजार सालों साल तक, दशकों तक लोगों ने किया है। सिर्फ अयोध्या नहीं, अयोध्या को आप सिर्फ ये मत समझिए कि उत्तर प्रदेश का एक नगर है, बिल्कुल नहीं। अयोध्या देश के हर कोने में है, लोगों के मन में, लोगों के आस्था में, लोगों की उम्मीद में, क्योंकि जब भी श्री राम का जिक्र होगा, श्री राम के अस्तित्व के बिना इस भारतवर्ष की हम कल्पना नहीं कर सकते हैं। और जब श्री राम का जिक्र होगा, अयोध्या का जिक्र होगा, तो ऐसा नहीं है, कई हमारे दर्शक तो ऐसे भी हैं जो घर बैठे इस वक्त ये सोच रहे होंगे कि इस वक्त हम अयोध्या में ही हैं। तो अयोध्या ये है कि देश के हर कोने में अयोध्या, देश के हर भूमि में, हर क्षण में, हर हर जगह पे जय श्री राम है। और, और ये युद्ध घोष भी नहीं, ये जय सिया राम जो जब PM ने कहा था कि अब हम जय श्री राम नहीं जय सिया राम बोलेंगे, तो आप समझ सकते हैं कि उनकी भावना क्या होगी और मां सीता को लेकर क्या भावना होगी, ये जग जाहिर है।
बिल्कुल, तो ये सीधी तस्वीरें जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र से आप देख रहे हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बारीकी से ये समझते हुए कि राम मंदिर का निर्माण किस ढंग से हो रहा है और दिसंबर 2023 जब ये भव्य राम मंदिर बनकर तैयार होगा तो उस लिहाज से हम कह सकते हैं कि अब एक से दो ही दीपावली वहां पर रीमा ऐसी बची रह गई है जो बिना ये भव्य राम मंदिर के मनाई जाएगी।
बिल्कुल।
लेकिन तैयारियां उसकी भी जोरों पर है और किस तरह से इस जगह को भी आज सजाया गया है अब वो भी अद्भुत है, वो भी दिव्य है। धीमे धीमे आप देखिए ये जो सांझ है वो ढलने की ओर है और जैसे ही अंधेरा होगा उसके बाद अयोध्या नगरी में एक अलग उजाला आपको दिखाई देगा और वो उजाला रहने वाला है दियों का। उस वक्त कुछ कुछ ऐसा आभास होता है रीमा, क्योंकि आप भी राम की पैड़ी पर इसके पहले मौजूद रह चुकी हैं, मैं भी वहां पर थी, कुछ ऐसा आभास होता है जैसे उस वक्त आसमान से तमाम जो तारे हैं वो उतरकर धरती पर आ गए हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
वो जो एक एक दिया दिखाई देता है वो दरअसल दिए की शक्ल में नहीं होता है, ऐसा लगता है भगवान राम के स्वागत के लिए तमाम जो सितारे हैं वो उतरकर जमीन पर उस वक्त आ गए हैं और वहां राम की पैड़ी पर बिछे हुए वो प्रतीत होते हैं। तो वो तस्वीरें भी अब से कुछ वक्त के बाद जब आएंगी तो आप तक हम वो भी पहुंचाएंगे। लेकिन उसके पहले अभी ये जो जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र है उसके भी आप दर्शन कर लीजिए, क्योंकि ये भी ये ये तीर्थ क्षेत्र ही तो रीमा सबसे ज्यादा विवादों में था, तो इसके दर्शन भी अगर कर लिए तो समझिए कि बस बेड़ा पार हो गया।
बिल्कुल, रामलला जिस जगह पे अभी विराजमान है, वो स्थायी जगह नहीं है। स्थायी जगह वो है जहां पे गर्भगृह का निर्माण हो रहा है, जो भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। अभी जो इस वक्त आप तस्वीर देख रहे हैं वो पूरे कैंपस की आप देख रहे हैं कि कैसा ये राम मंदिर बनेगा, क्योंकि जो आपने मैप देखा है, जो आपने नक्शा, एक प्रारूप जो आपने मंदिर का देखा है, उसको देखकर आप सभी खुश होते रहे हैं, आप तमाम दर्शक, आप तमाम श्रद्धालु कि इसकी भव्यता कितनी है। तो उस पूरे कैंपस की तस्वीरें आप अलग अलग एंगल से देख रहे हैं, लेकिन गर्भगृह एक अलग जगह पे है। और चूंकि आप जिक्र कर रही हैं शालिनी इस बात का कि शायद एक से दो दीपावली दिसंबर 2023, मुझे लगता है कि कहीं इस तरीके की भी प्लानिंग हो सकती है कि 2023 की दिवाली उस नए राम मंदिर में होगी।
बिल्कुल, क्योंकि शुरुआत तो हर साल दीपावली की रामलला के आरती के साथ ही होती है। पिछले साल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सबसे पहले आरती के साथ शुरुआत की थी और इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ये देखिए ये चार तस्वीर फिर से आपके सामने है, जब रामलला के दर्शन के लिए वो पहुंचे थे, उनका पूजन किया और आरती की। तो इस लिहाज से आप ठीक कह रही हैं रीमा कि संभवतः 2023 में रामलला अगर वहां गर्भगृह में विराजमान हो जाते हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि 2023 वाली जो दिवाली होगी वो भव्य राम मंदिर वाली होगी। लेकिन इस बार की भी जो दीपावली है वो रिकॉर्ड वाली तो कम से कम रहने ही वाली है। बड़ी संख्या में तैयारियां पूरे अयोध्या में कर ली गई है और आज के दिन जो वॉलंटियर वहां पर मौजूद रहते हैं वो सुबह से ही तैयारी कर लेते हैं, एक दिन पहले से ही, बल्कि दिया दिया एक रात पहले रख दिया जाता है, बाती आज सुबह से रखनी शुरू हो जाती है और फिर उसके बाद तेलों को, तेल को डालने का ये जो पूरा प्रोग्राम है वो रखा जाता है। अच्छा, तीन से चार साल पहले तक यहाँ पर राम की पैड़ी का जो दूसरी तरफ का घाट है रीमा, वहां पर बाकायदा आतिशबाजी की जाती थी, लेकिन अब लेजर लाइट शो चूंकि वहां पर होता है तो वो वैसी वाली आतिशबाजी यहाँ पर नहीं की जाती है।
हाँ।
अब धीमे धीमे उसकी घड़ी भी आगे आती जा रही है और वो तस्वीर भी दर्शकों के सामने होगी जब बाकायदा रामकथा का मंचन वहां पर होगा, रामायण का मंचन वहां पर होगा और शुरुआत से लेकर, मतलब बाल कथा जो थी भगवान राम की, वहां से लेकर उत्तरकांड तक का हर जिक्र वहां राम की पैड़ी के ऊपर किया जाएगा और उसके गवाह खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनेंगे। और ये जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र में भी रीमा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ आरती करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
और और बिल्कुल ये हमारे भारतीय संस्कृति का हिस्सा है कि जब भवन का निर्माण हो, चाहे वो घर हो या मंदिर हो, उसी वक्त से हम उसकी पूजा अर्चना करनी शुरू कर देते हैं। और यही वजह है कि PM modi रामलला के दर्शन पूजन आरती कर चुके हैं। लेकिन आप देखिए जहां पे ये सब कुछ हो रहा है, यानी भवन निर्माण हो रहा है, मंदिर का निर्माण, वहां भी PM modi बाकायदा ये आरती, ये पूजा, ये सब कुछ कर रहे हैं। तो हम सभी की आस्था आप समझ सकते हैं। और आप तो, मैं तो ये एक कदम आगे बढ़ के कहूंगी कि अगर आप घर पे बैठे हैं और आपको लगता है कि हम बहुत बातें बता रहे हैं, तो आप एक बार एक दिवाली जरूर जाइए, अयोध्या नगरी जाइए और आपको त्रेता युग की झलकियां अगर देखनी हो तो यकीनन आप दीपोत्सव के वक्त ही जाइए। हालांकि लोग बहुत दूर दूर से आते हैं, शायद आपको उतनी सहूलियतें ना मिले, आपको लगे बहुत लोग हैं, लेकिन यही आनंद है क्योंकि प्रभु श्री राम के हर शख्स भक्त हैं और सब चाहते हैं कि दर्शन करें। हर शख्स चाहता है कि वो जाके दीपोत्सव की खूबसूरती देखे और एक दिया प्रभु श्री राम के नाम पे वो जरूर जलाए। तो आप भी किसी दिन जाइए और दीपोत्सव का हिस्सा बनिए, फिर आपको एहसास होगा कि जो हम लेजर शो का जिक्र कर रहे हैं कि प्रभु श्री राम जब उनका जन्म होता है, उसके बाद वो विवाह होता है, फिर वो वनवास जाते हैं, ये तमाम जो घटनाक्रम है, ये तमाम जो प्रकरण है, ये तमाम जो लीलाएं हैं, वो सभी दर्शाया जाता है। और जब आप वहां रहेंगे तो आपको और खूबसूरती का अंदाजा होगा। लेकिन अभी से लेकर अगले दो घंटे तक तकरीबन हम आपको जो दिखाएंगे वो भी आपको घर बैठे पता चल जाएगा कि त्रेता युग में जब राम घर लौटे थे चौदह वर्षों के वनवास के बाद, तो कैसे अयोध्या नगरी ने स्वागत किया था, उसकी एक झलकी आपकी टीवी स्क्रीन पर होगी।
बिल्कुल, और इसीलिए आपको News18 India के साथ लगातार बने रहना है, क्योंकि यहां से तस्वीर हम आप तक पहुंचा रहे हैं।